आज हम बनाने जा रहे हैं ढोकला। इसके लिए हमने लिया है एक कप बेसन 100 ml करीब। एंड उसको छ, मैंने छाक लिया है छलनी से अच्छे से ताकि उस उसको मिक्स पेस्ट बनाते समय उसको तो कोई लम्प्स ना आए। और उस 100 ml सूजी लिया हमने, दोनों इक्वल लिया है। 100 ml सूजी एंड 100 ml तो बेसन। अब मैंने कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी डाला है और स्वाद अनुसार नमक डाले और थोड़ा सा मैंने चीनी ऐड किया है ताकि वो खट्टा मीठा टेस्ट आए। और ये मैंने थोड़ा सा एक चम्मच अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट बना के रखा था, वो ऐड किया और थोड़ा सा योगर्ट। यहाँ दही नहीं मिलता है, इसीलिए मैंने योगर्ट डाला है। अगर आपके यहाँ दही मिले तो दही डालिएगा, वो ज़्यादा अच्छा होगा। और मैंने थोड़ा सा लेमन डाला था, अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। उस, उसके बाद अच्छे से मिक्स होने के बाद इसे मैं आधे घंटे के लिए रेस्ट होने, सूजी फूलने के लिए छोड़ दूँगी। आप चाहे तो इसे रात भर भी छोड़ सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई चढ़ाया, उसमें थोड़ा ये बॉईल होने के लिए मैंने वाटर भी डाल दिया है, ये मैंने रेडी कर लिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा जिस बर्तन में मैंने मिक्सर को डालूँगी वो बर्तन में रेडी कर रही हूँ। तो ये मैंने इस पर बटर पेपर डाल दे रही हूँ ताकि वो इजली से बाहर आ जाए। तो ये मेरा बटर पेपर रेडी हो गया है, मैं दिखाती हूँ। ये देखिए अच्छे से मैंने रेडी कर लिया। अब ये मेरे आधे घंटे हो चुके हैं। तो वो ये देखिए मेरा बैटर रे फूल गया है और थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। तो मैं इसमें इनो डालूँगी, उसके साथ थोड़ा सा भी पानी भी ऐड करूँगी ताकि इनो भी अच्छे से मिक्स हो जाए पानी के साथ और वो थोड़ा कंसिस्टेंसी भी उसका सही हो जाए। तो ये देखिए मेरा रेडी हो चुका है, बॉईल हो चुका है वाटर। और ये मैंने इनो में थोड़ा सा पानी डाला और ये देखिए मेरा तैयार हो बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है। मैंने बैटर को थोड़ा सा अच्छे से मिला लिया है ताकि हर अच्छे से फूले। तो ये बैटर मेरा रेडी हो चुका है, देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छे हो चुकी है। अब मैं इसे वो जो तैयार करके रखी थी वो प्लेट में मैं डाल देती हूँ। अभी मैंने उसमें डाल दिया है। अब उसके बाद मैं उसको बॉईल होने के लिए आधे घंटे ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट के लिए रख दूँगी। तो ये मैंने उसमें डाल दूँगी और ट्वेंटी मिनट के बाद फिर उसको ओपन करूँगी। शुरू में इसे मैं फाइव मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाऊँगी। उसके बाद फिफ्टीन मिनट के लिए मैं उसे लो मीडियम फ्लेम में रख दूँगी। अब ये देखिए मेरा पक चुका है और हम इसे खोल के देख रहे हैं, टेस्ट ये अच्छे से पक चुका है। अब इसमें ढक के ठंडे होने के लिए छोड़ दूँगी। इधर मैंने गार्निश के लिए तैयार कर लिया, धनिया पत्ता काट के तैयार कर लिया, थोड़े करी पत्ते लिए हैं और ये मैंने चार मिर्च लिए हैं, हरी मिर्च। इसे मैं बीच में चीरा लगा देती हूँ ताकि ये फटे नहीं छौंका लगाते समय। और ये देखिए मेरा रेडी हो चुका है ढोकला। मैं ठंडे होने के बाद, मैं हल्का ठंडा होने के बाद मैं इसे बाहर निकाल ली हूँ। अब इसे थोड़े से मैं धनिया पत्ते के साथ गार्निश करूँगी। ये ऑप्शनल है, आप ये ढोकला रेडी हो चुका है। आप इसको डेकोरेट करना चाहे तो कर सकते हैं या इस तरह भी खा सकते हैं। तो मैं इसे थोड़े से गार्निश करूँगी थोड़े से धनिया पत्ते के साथ एंड छौंका लगाऊँगी। तो ये मेरा तैयार हो चुका है। अब इसे मैं स्क्वायर शेप में काट लूँगी ताकि खाने में इजी हो सबको। और ये, ये मैंने काट लिया है। अब इसमें थोड़ा सा मैं मुझे सजाना है तो मैं थोड़ा सा सीसम सीड्स जो अच्छा होता है तो उसका फ्लेवर थोड़ा मुझे बहुत पसंद है, तो मैं इसमें थोड़ा सीसम सीड ऐड करती हूँ ऊपर में, और देखने में भी अच्छा लग, लुक भी अच्छा आता है। तो ये मैंने रोस्ट कर लिया, हल्का ब्राउन हो चुका है, ये देख सकते हैं। अब इसे मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देती हूँ ढोकला के ऊपर और उसके बाद मैं छौंका लगाऊंगी। इसी पैन में मैं छौंका लगाऊंगी। तो ये देखिए मैंने फिर से उसको सारे मैंने स्प्रिंकल कर दिए सीड्स, एक चम्मच के करीब मैंने सीसम सीड लिए थे। और उसमें अब थोड़ा सा ऑयल डालूंगी, टू टेबल स्पून ऑयल मैंने डाला है। और ये देखते हुए गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें राई, सरसों का सरसों का दाना मैं इसमें डालूंगी। ये देखिए एक चम्मच, दो लगभग वन टीस्पून मैंने डाला है सरसों। ये चटक रहे हैं। और मैंने इसमें थोड़ा सा ये मिर्च, वो मिर्च काट के रखी थी वो डाला और ये करी पत्ता मैंने डाला है। अब ये थोड़ा सा अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए हमारा तैयार हो चुका है। अब इसके बाद इसे मैं उसके ऊपर भी डाल दूंगी। और ये देखिए मैंने छौंका लगा दिया। अब ये देखने में भी अच्छे लग रहे हैं और ये मेरा पक के भी रेडी हो गया है। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। और अब इसे हम सर्व करते हैं। ये बहुत ही।